हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आप सब लोगों को तो पता ही है कि हम कुछ पिछले दिनों कुछ वीडियो से हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? आपके हिंदी व्याकरण के पाठ एक भाषा है कि नहीं बच्चों? तो बच्चों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अब तक हमने भाषा के बारे में क्या जाना और क्या पढ़ा। उसके बाद हम करेंगे एक प्रश्न जो कि आपके हिंदी व्याकरण में से दिया गया है। ठीक है बच्चों, आप सब रेडी होना? आइए आगे चलते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम देख लेते हैं कि भाषा की पाठ से हमने क्या क्या जाना भाषा के बारे में। ठीक है, आइए सबसे पहले अपने मन की बात, विचार, जरूरत या भावों को दूसरों को समझाना ही भाषा है। हाँ बच्चों, भाषा का मतलब क्या है? अपने मन की बात, विचार, जरूरत या भावों को दूसरों को समझाना ही भाषा है। आइए दूसरा हमने क्या सीखा इस पाठ से? भाषा के दो रूप होते हैं। हाँ बच्चों, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। ठीक है बच्चों, भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। आइए तीसरा देखते हैं, बोलकर और सुनकर विचारों का आदान प्रदान। हाँ बच्चों, बोलकर और सुनकर विचारों का आदान प्रदान मौखिक भाषा कहलाता है। हाँ बच्चों, इस वाक्य का मतलब है कि हम अपनी बात बोलकर और सुनकर दूसरों को समझाते हैं या फिर खुद समझते हैं, उसे ही मौखिक भाषा कहते हैं। ठीक है बच्चों, क्या कहते हैं? मौखिक भाषा। नंबर चार, लिखकर और पढ़कर एक दूसरे की बात समझ समझना लिखित भाषा है। हाँ बच्चों, लिखकर और पढ़कर एक दूसरे की बात समझना लिखित भाषा है। बच्चों, आप तो जान ही गए होंगे लिखित भाषा का क्या मतलब होता है। लिखकर पढ़कर जब हम समझते हैं तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? लिखित भाषा कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, हम संकेतों से भी एक दूसरे को मन की बात समझाते हैं। हाँ बच्चों, हमने यह भी जाना था कि ना कि हम अपनी बात दूसरों तक और किस तरह पहुंचा सकते हैं, संकेतों द्वारा, है कि नहीं? तो इसीलिए यहाँ पर दिया है, हम संकेतों से भी एक दूसरे को मन की बात समझाते हैं। हाँ बच्चों, आइए देखिए, पशु पक्षियों की अपनी बोलियां होती है। हाँ बच्चों, मैंने यह भी आपको समझाया था ना कि पशु पक्षियों की भी अपनी बोलियां होती है, अपनी लैंग्वेज होती है, लेकिन उन बोलियों को हम भाषा नहीं कह सकते हैं, है कि नहीं? क्योंकि हम तो वो समझते नहीं है, वो तो सिर्फ पशु पक्षियां ही समझते हैं, इसीलिए हम उसे भाषा नहीं कहेंगे। लेकिन फिर भी पशु पक्षियों की भी अपनी बोलियां होती है। समझ गए बच्चों? हाँ, आइए आगे चलते हैं और करते हैं क्या बच्चों, प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। आइए, तो आइए बच्चों, अब हम करते हैं प्रश्न एक, जो कि आपके हिंदी व्याकरण में से दिया गया है। प्रश्न क्या है बच्चों? खाली स्थान में उचित शब्द लिखो। हाँ बच्चों, ये जो खाली स्थान दिए गए हैं ना, यहाँ पर हमें क्या लिखना है? उचित शब्द, यानी कि करेक्ट वर्ड लिखना है हमें, ठीक है। और ये शब्द कहाँ दिए गए हैं? देखिए आपके दाहिने ओर दिए गए हैं। कौन कौन से शब्द है? बोलकर, लिखित, मन, दो। इन चारों में से आपको चुनकर यहाँ पर लिखने हैं, ठीक है। आइए सबसे पहले पढ़ते हैं नंबर क। भाषा के द्वारा हम अपने, हाँ बच्चों, भाषा के द्वारा हम अपने डैश की बात दूसरों को समझाते हैं। हाँ बच्चों, यहाँ पे क्या होगा? बोलकर, लिखित, मन, दो। कौन सा होगा यहाँ पर बच्चों? मन। क्या होगा बच्चों? मन। भाषा के द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों को समझाते हैं, ठीक है बच्चों। भाषा के द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों को समझाते हैं। नंबर ख, भाषा के डैश रूप होते हैं। हाँ बच्चों, भाषा के डैश रूप होते हैं। तो बोलकर, लिखित और दो में से हम किसे लिखेंगे यहाँ पर बच्चों? दो को लिखेंगे, है कि नहीं? क्योंकि भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं, इसीलिए यहाँ पर हम दो को हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। हम्म नंबर ग, मौखिक रूप में हम, डैश अपनी बात समझाते हैं। हाँ बच्चों, मौखिक रूप में हम कैसे अपनी बात समझाते हैं? बोलकर या फिर लिखित? बोलकर समझाते हैं ना मौखिक भाषा में। हाँ, तो ये बोलकर को आप यहाँ पर लिखिएगा, ठीक है। मौखिक रूप में हम बोलकर अपनी बात समझाते हैं। हाँ बच्चों, मौखिक रूप में हम बोलकर अपनी बात समझाते हैं। लास्ट नंबर घ, अखबार। हाँ बच्चों, अखबार न्यूज़पेपर। हाँ, अखबार डैश भाषा का रूप है। हाँ बच्चों, अखबार कौन सी भाषा का रूप है? अखबार को हम पढ़कर, लिखे हुए अखबार को हम पढ़कर समझते हैं ना, तो उसे कौन सी भाषा कहेंगे? लिखित। हाँ बच्चों, तो इस लिखित को आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। अखबार लिखित भाषा का रूप है। समझ गए बच्चों? हाँ, आइए आगे चलकर अगले स्लाइड पर चलते हैं, जहां पर मैंने इन प्रश्नों के उत्तर लिख दिए हैं। तो देखिए बच्चों, प्रश्न एक के उत्तर मैंने यहाँ पर लिखकर दे दिए हैं। आप क्या कीजिएगा, उसे आप अपने किताब में सुंदर हैंडराइटिंग में लिख लीजिए, ठीक है। हाँ, किताब में लिखना है बच्चों, कॉपी में नहीं, किताब में। आइए देखते हैं नंबर क, भाषा के द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों को समझाते हैं। नंबर ख, भाषा के दो रूप होते हैं, ठीक है। नंबर ग, मौखिक रूप में हम बोलकर अपनी बात समझाते हैं। लास्ट नंबर घ, अखबार लिखित भाषा का रूप है। समझ गए बच्चों? आप करोगे ना? हाँ, तो आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।